नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant की अधिकारियों संग बैठक, दिए कई जरूरी दिशा निर्देश। शुक्रवार को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने राज्य में मानव तस्करी पर रोक लगाने के संबंध में अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। इस दौरान सीएम ने कहा है कि मानव तस्करी की घटनाओं पर राज्य सरकार गंभीर है, हर हाल में इस पर रोक लगाना होगा। Cm Hemant सोरेन ने अधिकारियों से प्रवासी श्रमिकों के डेटाबेस के लिए मैकेनिज्म तैयार करने व सभी जिलों में anti human trafficking unit, cyber अपराध, एससी एसटी व महिला थाना के संचालन के लिए संयुक्त भवन बनाने को कहा है। इसके लिए डीपीआर जल्द तैयार करने के लिए भी अधिकारियों को आदेश दिए गए। इस भवनों में सभी मामलों की 24 घंटे मॉनिटरिंग हो सकेगी। मुख्यमंत्री के साथ बैठक में पुलिस विभाग, महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा सहित अन्य विभाग के वरीय अधिकारी मौजूद थे। मुख्यमंत्री ने मानव तस्करी को राज्य की एक गंभीर समस्या बताई और इसकी रोकथाम के लिए सभी संबंधित विभाग, एनजीओ तथा सामाजिक संस्थाओं के बेहतर समन्वय से प्रभावित कार्य योजना बनाने पर जोर दिया है। पारा टीचर्स के लिए खुशखबरी, आकलन परीक्षा का रिजल्ट जारी। Jharkhand के पारा टीचर्स के लिए अच्छी खबर है। Jharkhand अधिविद्य परिषद ने पारा टीचर आकलन परीक्षा 2022 के परिणाम जारी कर दिए हैं। इस परीक्षा में जितने पारा टीचर सफल हुए हैं, अब उनका मानदेय बढ़ने का मार्ग प्रशस्त हो जाएगा। बता दें, पारा टीचर आकलन परीक्षा एल वन में पच्चीस हज़ार छः सौ चौदह परीक्षार्थी सफल घोषित किए गए। वहीं एल टू में तिरपन सौ उनचालीस परीक्षार्थियों को सफल घोषित किया गया। जैक के मुताबिक एल वन में कुल पैंतीस हज़ार चार सौ अठारह पारा टीचर ने आकलन परीक्षा दी थी। इनमें से पच्चीस हज़ार छः सौ चौदह ने यानी कि पैंतीस फीसदी या उससे अधिक अंक हासिल किए हैं। राज्यपाल और Cm Hemant ने कहा, Jharkhand से नक्सलवाद जड़ से होगा खत्म। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने राज्य से नक्सल को जड़ से खत्म करने की बात कही है। महामहिम ने ट्वीट कर कहा है कि Cm Hemant सोरेन और मैं लगातार एक दूसरे से इस बारे में सलाह मशविरा कर रहे हैं। राज्य से नक्सलवाद को खत्म करने के लिए जल्द ही एक बड़ा प्लान तैयार किया जाएगा। राज्यपाल ने कहा है कि हमें यकीन है जल्द ही Jharkhand से नक्सलवाद को जड़ से खत्म कर दिया जाएगा। दरअसल राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन, Cm Hemant सोरेन और अन्य अधिकारी धुरवा स्थित सीआरपीएफ कैंप परिसर में सीआरपीएफ कोबरा बटालियन 209 के शहीद जवान को श्रद्धांजलि देने पहुंचे थे। इसी दौरान महामहिम ने ये बातें कही है।
शनिवार को Ranchi में कांग्रेस महिला मैत्री सम्मेलन का आयोजन। Jharkhand प्रदेश महिला कांग्रेस द्वारा शनिवार को प्रदेश स्तरीय महिला मैत्री सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। इस सम्मेलन में महिला सशक्तिकरण और राजनीति में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने सहित कई विषयों पर चर्चा होगी। राज्य स्तरीय कांग्रेस महिला सम्मेलन में प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे, महिला कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष नेट डिसूजा और प्रदेश महिला कांग्रेस प्रभारी समिता बेहरा भी शामिल होंगी। कांग्रेस पार्टी के Jharkhand महासचिव राकेश सिन्हा से मिली जानकारी के अनुसार प्रदेश महिला अध्यक्ष गुंजन सिंह, Ranchi की पूर्व मेयर रमा खलखो, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर उपस्थित रहेंगे। तीन अक्टूबर को सैंतालीस सहायक अभियंताओं को मिलेगा नियुक्ति पत्र। Jharkhand में नौकरी की चाह रखने वालों के लिए खुशखबरी है। बता दें अलग अलग कैटेगरी में सैंतालीस सहायक अभियंताओं को तीन अक्टूबर को नियुक्ति पत्र मिलेगा। बता दें गांधी जयंती के अगले दिन तीन अक्टूबर 2023 को अलग अलग कैटेगरी में राज्य के सैंतालीस सहायक अभियंताओं को नियुक्ति पत्र मिलेगा। चयनित अभियंताओं का रोल नंबर भी जारी कर दिया गया है। नगर विकास एवं आवास विभाग की ओर से बताया गया है कि असैनिक कोटे के बत्तीस सहायक अभियंता, यांत्रिक कोटे के नौ सहायक अभियंता और विद्युत कोटे के छह सहायक अभियंताओं का सीधी भर्ती प्रतियोगिता परीक्षा के तहत चयन हुआ है। Jharkhand के नवनिर्माण का संकल्प के साथ हुआ आजसू का केंद्रीय महाअधिवेशन। Jharkhand के नवनिर्माण के संकल्प के साथ 29 सितंबर से आजसू पार्टी का केंद्रीय महाअधिवेशन शुरू हो गया है। राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित इस तीन दिवसीय सम्मेलन के पहले दिन आजसू प्रमुख सुदेश महतो ने राज्य भर से आए पार्टी प्रतिनिधियों का स्वागत कर उनका उद्घाटन किया। वहीं इस मौके पर पार्टी सांसद चंद्रप्रकाश चौधरी समेत पार्टी विधायक और नेता मौजूद रहे। उद्घाटन सत्र को संबोधित करते हुए आजसू प्रमुख सुदेश महतो ने कहा है कि यह एक ऐतिहासिक क्षण है जिसमें बंगाल, Jharkhand और उड़ीसा के प्रमुख लोग मौजूद हैं, जिन्होंने Jharkhand को अलग राज्य बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। पार्टी की ओर से उन्हें सम्मानित भी किया जा रहा है। हाई कोर्ट ने टी शर्ट ट्रॉफी बांटने के मामले में मांगी स्टेटस रिपोर्ट। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास की मुश्किलें बढ़ सकती है। तीन पॉइंट पाँच जीरो करोड़ की टी शर्ट और तैंतीस लाख की ट्रॉफी बांटने के मामले में Jharkhand हाई कोर्ट ने जांच की स्टेटस रिपोर्ट मांगी है। बता दें, Jharkhand हाई कोर्ट ने राज्य सरकार से वर्ष 2016 में राज्य स्थापना दिवस पर तीन पॉइंट पाँच जीरो करोड़ की टी शर्ट और तैंतीस लाख रुपए के टी शर्ट के वितरण से जुड़ी मामले की जांच की स्टेटस रिपोर्ट मांगी है। यह मामला राज्य के पूर्व सीएम रघुवर दास के कार्यकाल का है। सामाजिक कार्यकर्ता पंकज कुमार ने हाई कोर्ट में एक पीआईएल दाखिल कर टी शर्ट एवं ट्रॉफी वितरण के नाम पर भारी गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए इसकी जांच कराने की मांग की है।
चाईबासा में आईडी से घायल जवान का हाल जानने अस्पताल पहुँचे राज्यपाल। चाईबासा में आईडी ब्लास्ट में घायल जवान भूपेंद्र कुमार से मिलने राज्य के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन मेडिका अस्पताल पहुँचे। मेडिका अस्पताल में घायल जवान के स्वास्थ्य का हाल जानने के बाद राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि फिलहाल जवान के स्वास्थ्य में सुधार हो रहा है। डॉक्टर से मिली जानकारी के मुताबिक अगले एक से दो दिनों में जवान भूपेंद्र घर जाने के लिए स्वस्थ हो जाएंगे। राज्यपाल ने दुख व्यक्त करते हुए कहा है कि यह दुख की बात है कि आईडी ब्लास्ट में हमने एक जवान को खो दिया, लेकिन जवान की शहादत व्यर्थ नहीं जाएगी। उन्होंने कहा है कि आने वाले दिनों में Jharkhand पुलिस राज्य के जंगली इलाकों में बढ़ते नक्सलवाद को खत्म करने के लिए काम करेगी। राज्यपाल के मेडिका अस्पताल पहुंचने से पहले अस्पताल के आसपास कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की गई थी। स्थानीय पुलिस के साथ साथ जिले के कई अधिकारी वहां मौजूद थे। शहीद जवान राजेश को सीएम राज्यपाल ने दी श्रद्धांजलि। पश्चिमी सिंहभूम के टोटो में नक्सलियों के द्वारा किए गए आईडी ब्लास्ट में बलिदान सीआरपीएफ कोबरा 209 बटालियन के जवान राजेश कुमार का पार्थिव शरीर शुक्रवार को धुरवा स्थित सीआरपीएफ कैंप पहुंचा। इस दौरान राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने शहीद जवान को पुष्प चक्र अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने दिवंगत हुए जवान राजेश कुमार की आत्मा की शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना की और शोकाकुल परिजन को दुख की इस घड़ी में सहन करने की शक्ति देने की प्रार्थना की है। वहीं मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा, हमने अपने जवानों पर गर्व है। नक्सलियों के विरुद्ध चल रहा अभियान कामयाब होकर रहेगा। राज्य को नक्सल मुक्त कराने के लिए ही बहादुर जवान राजेश कुमार ने अपना सर्वस्व न्यौछावर किया है। पितृपक्ष शुरू। पितृपक्ष 29 सितंबर से शुरू हो चुका है। पंडित कौशल कुमार मिश्रा बताते हैं कि भद्रपद पूर्णिमा से आश्विन कृष्ण पक्ष अमावस्या चलने वाले पितृपक्ष के दौरान हम अपने पूर्वजों को याद करते हुए तिथि अनुसार उन्हें तर्पण करते हैं। जिन लोगों को अपने पूर्वजों की तिथि ज्ञात नहीं होती है अथवा किसी कारणवश निश्चित तिथि पर पितरों को तर्पण नहीं कर पाते, वे अमावस्या तिथि को तर्पण कर सकते हैं। उधर पितृपक्ष पर तर्पण करने के लिए राजधानी Ranchi से लोगों का गया प्रवास शुरू हो गया है। बता दें, पौराणिक कथा के अनुसार गया धाम में पिंडदान करने से 108 कुल और सात पीढ़ियों तक का उद्धार होता है। 30 सितंबर को लोग प्रतिपदा का श्राद्ध कर सकेंगे। वहीं 1 अक्टूबर को दोपहर बारह बजकर दस मिनट तक द्वितीया का श्राद्ध, इसके बाद तृतीया का श्राद्ध होगा। वहीं 2 अक्टूबर सुबह दस बजकर बयालीस मिनट दिन तक तृतीया का श्राद्ध, इसके बाद चतुर्थी का श्राद्ध होगा। वहीं 3 अक्टूबर सुबह नौ बजकर उनचालीस मिनट तक चतुर्थी का श्राद्ध, इसके बाद पंचमी का श्राद्ध होगा।
आदिवासियों को मिलेगा लोन, सरकार बना रही नीति। Jharkhand सरकार आदिवासियों को लोन मुहैया कराने के लिए नीति तैयार कर रही है। भू राजस्व विभाग नीति का ड्राफ्ट बना रहा है। नीति निर्माण को लेकर राज्य सरकार के उच्च अधिकारियों ने स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी के साथ बैठक भी की है। होम, एजुकेशनल, एग्रीकल्चर या इंडस्ट्रियल समेत अन्य लोन सीएनटी व एसपीटी क्षेत्र में आदिवासी समुदाय को आसानी से उपलब्ध कराने के लिए ऋण के सभी प्रकार श्रेणीवार मंथन कर नीति का प्रारूप बनाया जा रहा है। लोन उपलब्ध कराने के लिए राज्य सरकार द्वारा गारंटर बनने व सरकार द्वारा स्वयं लीज पर लेकर लोन उपलब्ध कराने के विकल्प पर भी विचार किया जा रहा है। श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता का मंच टूटा। Jharkhand के पलामू ज़िले के पांकी क्षेत्र में शुक्रवार को श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता के कार्यक्रम के दौरान मंच टूट गया। इससे अफरा तफरी का माहौल उत्पन्न हो गया। हालाँकि श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता सुरक्षित हैं। बता दें, इस दौरान कोई हताहत नहीं हुआ है। आपको बता दें कि पलामू ज़िले के पांकी के सगालिम में कौशल उत्सव सह सम्मान समारोह का आयोजन किया गया था। आयोजित कार्यक्रम में श्रम नियोजन, प्रशिक्षण व कौशल विभाग के मंत्री सत्यानंद भोक्ता मंच पर मौजूद थे और सभा को संबोधित कर रहे थे। लातेहार में सड़क सुरक्षा की समीक्षा बैठक। शुक्रवार को समाहरणालय सभागार में उपायुक्त हिमांशु मोहन की अध्यक्षता में सड़क सुरक्षा की समीक्षा बैठक हुई। बैठक में सड़क दुर्घटना के कारणों और सड़क दुर्घटना को रोकने के उपायों के बारे में चर्चा की गई। उपायुक्त ने सड़कों पर स्पीड अधिसीमा का साइन बोर्ड लगाने का निर्देश दिया है। वहीं पुलिस अधीक्षक ने कहा है, निर्धारित स्पीड से ज़्यादा तेज गति से वाहन चलाने वाले व्यक्ति के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। उपायुक्त ने कहा, रात्रि में वाहन चालकों की ब्रेथ एनालाइजर से जाँच करने की ज़रूरत है। शराब पीकर वाहन चलाने वाले व्यक्तियों के विरुद्ध कार्रवाई करने का भी निर्देश दिया गया है। लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुटा जेएमएम। Jharkhand के राजनीतिक दलों ने भी लोकसभा चुनाव की तैयारियाँ शुरू कर दी है। जेएमएम, कांग्रेस, राजद, बीजेपी, आजसू समेत सभी पार्टियाँ अपने अपने स्तर पर लगातार बैठकें, समीक्षाएँ और कार्यक्रम आयोजित कर रही हैं। इसी बीच Jharkhand मुक्ति मोर्चा भी जिलेवार पार्टी की ताकत और कमजोरियों, सदस्यता अभियान की स्थिति, सरकार की जनकल्याणकारी योजनाओं को जरूरतमंदों तक पहुँचने में झामुमो कार्यालयों की भागीदारी और लोकसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा कर रही है। 35 लाख की लूट मामले का Ranchi पुलिस ने किया खुलासा। डेली मार्केट थाना क्षेत्र के बड़ा तालाब स्थित शौचालय के पास 11 सितंबर 2023 को हुए 35 लाख के लूट कांड का Ranchi पुलिस ने खुलासा कर दिया है। पुलिस ने मामले में लूट कांड का मास्टरमाइंड धीरज जलान समेत पाँच अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। इनके पास से पुलिस ने लूट के 20 लाख नकद, चोरी की 15 बाइक, एक कार और दो स्कूटी बरामद किया है। Ranchi पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर विस्तार से जानकारी दी है। धन्यवाद।